ये देखो सबसे पहले तो ये वीवो के नए मॉडल हैं, ये पे लिखा हुआ ना add support new Vivo phone preloader mode, ये वाले, ये देखो। और ये देखो यहाँ पे नए सीपीयू ऐड किए गए हैं प्रीलोडर वाले, ठीक है। और यहाँ पे रियलमी के भी कुछ फ़ोन ऐड किए गए हैं और ये मोटोरोला के भी किए गए हैं और ये वन प्लस के भी किए गए हैं यहाँ पे, और ये इन्फिनिक्स इन्फिनिक्स के हैं ये वाले, और ये टेक्नो के मॉडल हैं, ठीक है। ये देखो नए मॉडल हैं ये सारे के सारे, और नए सीपीयू भी ऐड किया गया है एमटी के वाला। और ये है UnlockTool का नया अपडेट। राम राम जी, कैसे हो आप सब? और सुनाओ, घर पे सब ठीक ठाक है? आपके मम्मी पापा ठीक ठाक हैं? तो भाई ये देखो, ये देखो अभी UnlockTool ने एक ओल्ड अपडेट दिया था पहले, ये वाला, इससे नए अपडेट से पहले का अपडेट है ये वाला, जिसमें रियलमी के जितने भी फ़ोन थे वो सारे फ़ोन ऐड कर दिए थे इसमें, ये देखो, ठीक है। और अब देखो, अब एक नया अपडेट दिया है UnlockTool ने, ये वाला अपडेट है जिसमें ओप्पो और वन प्लस एक ही है ये, और एक ही टूल से फ्लैश होते हैं। मतलब कुछ दिन बीच में ऐसा हुआ था कि एक वन प्लस की आईडी लीक हो गई थी, जिसकी वजह से वो वो ही आईडी पासवर्ड ओप्पो की मैं काम कर रहा था। मतलब ओप्पो और वन प्लस की एक ही आईडी से मोस्टली काम हो रहा था, मतलब ऐसा हुआ था कुछ, ठीक है। तो कोई नहीं, तो ये देखो कुछ नए मॉडल ऐड किए गए, लिखा हुआ था है इस पे न्यू फोन एड्स, ठीक है। और Factory Reset, FRP और फ्लैश, आप उस किसी भी एक भी मॉडल को सिलेक्ट करो, उसके अंदर आप FRP fact sorry factory reset कर सकते हो और एफआरपी कर सकते हो और फ्लैशिंग कर सकते हो, ये वाला, ठीक है। इस पे इतना मेंशन है तो इतना ही कर सकते हो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते आप। आरपीएम रीड एंड राइट कुछ नहीं कर सकते, ना बूट लोडर अनलॉक कर सकते। अब जैसे यहाँ पे देखो ये हिनिक्स वाला ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ये वाले फ़ोन है जो हमारी कंट्री में चलते नहीं है, अदर कंट्री में। यहाँ पे देखो factory reset, FRP, unlock, relock, boot loader और यहाँ पे रीड एंड राइट आरपीएम, ये देखो ये है। और ये देखो शाओमी के कुछ फ़ोन है ये वाले, ठीक है, इनमें भी आप factory reset, FRP, flash ये कर सकते हो। और सैमसंग के ये भी कुछ मॉडल हैं जिनमें आप factory reset, FRP, flash कर सकते हो। और ये तो अदर्स मॉडल हैं कुछ, इनका तो कोई वो ही नहीं है, ठीक है। और एप्पल का भी एक नया ऐड किया गया आईओएस सत्रह इन रिकवरी मोड, पता नहीं चेक करना पड़ेगा ये क्या चीज़ है, ठीक है। तो ये देखो भाई UnlockTool का तो आप सभी को पता है कि कुछ ना कुछ नया अपडेट देता ही रहता, और बिना अपडेट दिए तो कैसे बात बनती है इसकी, मतलब इसका हर हफ्ते में चाहे तो हफ्ते में चार अपडेट आ जाएं, चाहे तो हफ्ते के बाद एक अपडेट आए, ऐसा होता रहता UnlockTool में। बाकी ठीक है, अच्छा टूल है। अब ये देख लो कि ये नए फ़ोन है, आपकी दुकान पे क्या आते हैं। वन प्लस इलेवन है, फाइव जी है, और वन प्लस ओपन है, वन प्लस इलेवन प्रो है, और नॉर्ड एन तीन सौ फाइव जी है, और ओप्पो का फाइंड एन थ्री ये वाला, ये देख लो, इनकी बात ही नहीं कर रहे, ये हमारे है ही नहीं यहाँ के। शाओमी के कुछ मॉडल हैं, ये शाओमी के जो कुछ मॉडल क्या मोस्टली जितने भी एट से लेके eight, nine, ten, eleven, twelve, mostly लोग बाग सब क्या करते हैं, ऑनलाइन फ्लैशिंग कराते हैं। अगर उन्हें फ्लैशिंग कराना तो आप इन जो ये मॉडल यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, इन्हें आप ऑफलाइन भी फ्लैश कर सकते हो। एफ आर पी या Factory Reset तो है ही है, तो इन्हें आप नॉर्मल भी आप वो ऑफलाइन फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। सैमसंग को तो सभी को पता है कि क्या क्या नहीं है। सैमसंग की एफ आर पी का बहुत बड़ा चक्कर चल रहा है, लोग बाग परेशान है कि सैमसंग की एफ आर पी कैसे होगी क्या है। अभी सैमसंग की एफ आर पी का प्राइस बहुत ज़्यादा हुआ पड़ा, तो भाई जैसे तुक्का लगे, जैसे टाइम मिले, जिस तरीक़ा से हो उस तरीक़ा से काम कर लो, वो बेटर है, ठीक है। और सैमसंग गैलेक्सी एफ जीरो फोर ये वाला मॉडल है, और Samsung tab A seven T दो सौ पच्चीस एन है, और ए चौदह फाइव जी। तो मुझे ये बताओ नीचे कमेंट करके, आ, क्या हमारे हरियाणा के अंदर सैमसंग टैब जो टी दो सौ पच्चीस थे गवर्नमेंट की टैब, वो आ, क्या अभी दुकानों पे आ रहे हैं, नहीं आ रहे? अब तो मोस्टली बंद से हो गए होंगे, अब तो कोई दिक्कत नहीं है उनमें, ना कोई एफ आर पी में कोई दिक्कत हो रही होगी, ना कुछ वैसा होगा, मोस्टली सभी चल रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और इस वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे ये बताओ कि वीवो वाई तिहत्तर सेवेंटी थ्री तो किस किस भाई के फ़ोन डेड हुए हैं, उनका रिकवर हुआ नहीं हुआ, मतलब चालू हुआ फ़ोन नहीं हुआ। अगर नहीं चालू हुआ तो क्या वो मेरे को कोरियर कर सकते हो? नीचे कमेंट करना, व्हाट्सअप करना और कांटेक्ट करना मेरे को, ज़रूर मैं उसके ऊपर बताऊंगा आपको कि किस तरीक़ा से मेंशन करना है, क्या करना है और क्या होगा क्या नहीं है, ठीक है। तो ये तो थी अपडेट UnlockTool की। अभी कुछ भाई हैं पेंडोरा भी यूज करते हैं और पेंडोरा की भी नई अपडेट आई है। ये देखो न्यू सीपीयू ऐड किए गए हैं इसमें, एक दो तीन चार, एक पाँच और एक छः, छः सीपीयू ऐड किए गए हैं इसके अंदर, ठीक है। ये नए वाले हैं। और ये देखो वीवो के मॉडल हैं, आ, ये एक्स अस्सी है और ये पी डी, मतलब इनका भाई नाम का बड़ा डिफरेंस होता है, अदर कंट्री का इंडिया कंट्री का, ये बड़ी दिक्कत होती है। एस पंद्रह प्रो, इतना पुराना मॉडल ये क्यों ऐड किया है? न्यू मॉडल है क्या ये? मुझे कंफर्म नहीं है, वैसे लिखा हुआ तो है इस पर न्यू फ़ोन्स, ठीक है। और वीवो बी सत्ताईस फाइव जी है और ये वीवो का ये भी है, और बी उनतीस है, बी सत्ताईस ई है, ये भी देख सकते हो आप। और रियलमी के कुछ फ़ोन है ये वाले, ये फ़ोन भी देख सकते हो। बैटरी लो होगी लैपटॉप की, कोई नहीं। <laughs> ठीक है, तो और मोटोरोला के भी कुछ मॉडल हैं ये, और यहाँ पे भी कुछ वन प्लस के, वन प्लस और ओप्पो के भी कुछ मॉडल हैं। मैं बता रहा हूँ ना, सी पी एच ये आ, सब कुछ उसी में वन प्लस में ही ज़्यादातर चल रहा। और ये देखो इन्फिनिक्स भी है और टेक्नो भी है इसमें, ठीक है। तो देख लेना भाई, ये अपडेट है UnlockTool का, जिसको अच्छा लगे वो तो करना ही करना, क्योंकि बिना अपडेट किए तो चलता ही नहीं है। जितने भी पुराने सेटअप होते हैं सबको डिलीट मार के नया सेटअप डाउनलोड किया करो, जब भी काम चलता है, पुराने के चक्कर में मत रिया करो, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।